Happy new year all my YouTube family. तो फ्रेंड, आज हम सर्दियों का खास रेसिपी इम्यूनिटी बूस्टर मसाला गुड़ बर्फ़ी की रेसिपी कर आ गए हैं फ्रेंड। ये गुड़ बहुत ही हेल्दी होगा और एकदम स्वादिष्ट होगा। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सर्दियों के हेल्दी रेसिपी बनाने के लिए हम आधा केजी गुड़ लिए हैं, 100 ग्राम के करीब बादाम लिए हैं, 100 ग्राम के करीब काजू लिए हैं, एक चम्मच अदरक लिए हैं कद्दूकस किया हुआ। सबसे पहले हम इडली के बर्तन में घी लगाकर सेट कर लेते हैं फॉइल पेपर में सेट करने के लिए, बर्फ़ी को जमाने के लिए, और एक प्लेट में भी फॉइल पेपर लगाकर सेट करके रख लिए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड। तो इधर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिए हैं, इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। घी हम मेल्ट किया हुआ नहीं लिए हैं, जमा हुआ घी लिए हैं दो चम्मच खाने वाले चम्मच से। तो घी को मेल्ट होने देंगे अच्छी तरह से। अगर आप मेल्ट किया हुआ घी लेंगे फ्रेंड तो कम से कम तीन से चार चम्मच के करीब घी लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, घी मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें ड्राई फ्रूट को भून लेंगे ताकि हमारे ये जो बर्फ़ी है गुड़ वाला लंबे समय तक टिके, ख़राब ना हो, इसलिए हम ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लेंगे। तो हम बादाम को डाल दिए हैं, एक मिनट तक भून लेंगे। बादाम में भूनने में थोड़ा लेट लगता है फ्रेंड, तो बादाम एक मिनट भूनने के बाद उसी में हम काजू को डाल देंगे, उसको भी फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक। तो काजू बादाम अच्छी तरह से भून गया है हमारा, आप देख सकते हैं फ्रेंड। लो फ्लेम में चलाते हुए भुनना है। तो इससे क्या होता है कि बर्फ़ी का टेस्ट भी अच्छा लगता है और ख़राब भी नहीं होता है। तो भुन गया है तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो अब हम इसको छन्नी की सहायता से निकाल लेते हैं ड्राई फ्रूट को, ताकि जो भी इसमें घी है एक्स्ट्रा वो निकल आए। इस तरीके से आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गया है ड्राई फ्रूट। तो हम इसको प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। ठंडा होने के बाद इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो अब हम इसी घी में गुड़ को डालेंगे। 500 ग्राम गुड़ का हम बर्फ़ी बना रहे हैं।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, तो आप इसको तोड़ के भी डाल सकते हैं, लेकिन हम तोड़े नहीं हैं, ये आसानी से मेल्ट हो जाता है। तो इसमें एक दो चम्मच के करीब पानी डाल देंगे। उसके बाद चलाते हुए गुड़ को मेल्ट होने तक पकाएंगे हाई फ्लेम में। चलाते रहना है फ्रेंड गुड़ को। तो आप देख सकते हैं गुड़ मेल्ट हो रहा है धीरे धीरे। इधर ड्राई फ्रूट ठंडा हो गया है तो इसको हम काटते जाएंगे और उधर गुड़ को भी चलाएंगे। इस तरीके से ड्राई फ्रूट को काट कर तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड गुड़ मेल्ट होने लग गया है। गुड़ को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है। गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। आप देख सकते हैं गुड़ में झाग आने लगा है। तो इसको छोड़ना नहीं है, इस समय चलाते रहना है फ्रेंड गुड़ को। अब हम गुड़ को चेक करेंगे। पानी में डाल दिए हैं, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड गुड़ आसानी से टूट रहा है। तो परफेक्ट हमारा गुड़ बर्फ़ी बनने के लिए तैयार हो गया। तो इसमें वन पिंच के करीब मीठा सोडा और एक चम्मच जो अदरक रखे थे उसको लास्ट टाइम में डाल दिए हैं, इससे अच्छे टेस्ट आएंगे। और मीठा सोडा डालने से दांत में चिपकेगा नहीं फ्रेंड। तो इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, गैस को बंद कर देंगे। तो गैस को बंद कर दिए हैं फ्रेंड, हम नीचे उतार लिए हैं। तो चलिए हम सेट कर लेते हैं जल्दी जल्दी गरम गरम में। इसको जल्दी ही सेट करना पड़ता है फ्रेंड, नहीं तो ये कढ़ाई में ही जम जाएगा। तो हम ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं प्लेट में। उसके बाद हम सेट करेंगे इस तरीके से। तो अच्छी तरह से सेट कर लेंगे प्लेट को टेप टेप करके। उसके बाद ऊपर से भी ड्राई फ्रूट डाल देंगे ताकि गुड़ बर्फ़ी में ऊपर नीचे दोनों साइड से ड्राई फ्रूट दिखे और टेस्टी लगे खाने में। फ्रेंड ये सर्दियों का इम्यूनिटी बूस्टर है। इसे खाने से जोड़ों का दर्द, सर्दी जुकाम सभी में फ़ायदेमंद है ये गुड़ मसाला गुड़ बर्फ़ी, क्योंकि हम इसमें अदरक भी डाले हैं और ढेर सारे ड्राई फ्रूट डाला हुआ है, घी भी डाला हुआ है। तो अब हम इडली वाला बर्तन में सेट करेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो छोटे-छोटे किसी भी प्लेट में जमा सकते हैं घी लगाकर। ये आसानी से निकल आता है फ्रेंड। तो इस तरीके से सेट कर लेना है, नीचे से ड्राई फ्रूट डालकर फिर उसके बाद ऊपर से गुड़ डालेंगे। तो हम इस तरीके से आप देख सकते हैं इडली के बर्तन में गुड़ डाल दिए हैं। तब ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल देंगे फ्रेंड।
ऊपर से ड्राई फ्रूट डालकर आधा घंटा रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो अच्छी तरह से हम गुड़ बर्फ़ी को सेट कर दिए हैं। इडली वाले बर्तन में भी ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। तो आधा घंटा रेस्ट होने के बाद हम इसको काट लेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद हल्का हल्का गर्म रहने पे ही काट लेना है फ्रेंड, नहीं तो ज़्यादा हार्ड हो जाने के बाद कटता नहीं है। तो आप देख सकते हैं आसानी से कट रहा है। तो हम इस तरीके से पीसेस में काट लिए हैं। आप अपने मनपसंद अनुसार शेप में काट सकते हैं। तो ये आसानी से निकल आएगा क्योंकि हम नीचे फॉइल पेपर लगाए हैं। तो इस तरीके से पीसेस निकाल लेना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस गुड़ का बर्फ़ी दिख रहा है फ्रेंड, एकदम हेल्दी है, देख सकते हैं। तो हम सारे गुड़ बर्फ़ी को निकाल लिए हैं। तो अब इडली वाले बर्तन का भी निकाल कर आपको दिखा देते हैं फ्रेंड। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। तो आप इसे सर्दी में एक पीस डेली सुबह में खाइए और गर्म पानी पी लीजिए, बहुत फ़ायदा करेगा ये सर्दियों का इम्यूनिटी बूस्टर मसाला गुड़। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये सर्दी का हेल्दी गुड़ बर्फ़ी की रेसिपी पसंद आया होगा, ड्राई फ्रूट वाला। एक इसमें सारे सामान हेल्दी है फ्रेंड, इसमें जो भी यूज हुआ है सर्दियों के लिए सारे यूजफुल है। तो आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस देखने में भी लग रहा है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है फ्रेंड। तो इस सर्दी में एक बार इस तरीके से ड्राई फ्रूट गुड़ बर्फ़ी एक बार बनाना तो बनता है फ्रेंड। तो चलिए हम आपको एक गुड़ बर्फ़ी तोड़कर दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं क्या टेक्सचर है इसका, कितना आसानी से टूट रहा है। ये बिल्कुल भी मुंह में नहीं चिपकता है फ्रेंड। Thanks for watching, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।